तो चलिए दोस्तों, आज बनाएँगे गुड़ की चाय। नॉर्मली लोगों को ये कंप्लेन रहती है कि उनकी गुड़ की चाय फट जाती है और स्वाद नहीं बनती है। आज बनाएँगे एक secret टिप से बहुत ही स्वादिष्ट सी चाय। तो इसके लिए सबसे पहले फ्राई पैन में डेढ़ कप पानी को ले लिया है, लगभग दो कप चाय के हिसाब से। तो यहाँ पे डाल रही हूँ मैं ढाई चम्मच गुड़। आप अपने अकॉर्डिंग मीठा और कम मीठे के अकॉर्डिंग इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, चीनी भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ले रहे हैं एक इलायची, दो काली मिर्च और थोड़े से अदरक के टुकड़े। इनको अच्छे से कूट लेंगे ताकि उसमें अच्छे से स्वाद आ जाए जब ये बॉईल करे। तो वहाँ पे गुड़ का पानी बॉईल हो गया होगा। अब इन सब चीज़ों को उसमें डाल देना है और दो से तीन मिनट के लिए बहुत ही बढ़िया करके मीडियम आंच पे इसे बॉईल करना है। बॉयल आने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच चाय की पत्ती। इसको भी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे ले रहे हैं खाना सोडा, यानी जो घर में मीठा सोडा होता है, तो यहाँ पे बहुत थोड़ा सा दो से तीन चुटकी डालना है और इसमें अच्छे से बॉयल आ जाएगा। अब इसमें डाल रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल ठंडा दूध। आप देख सकते हैं बिल्कुल ठंडा दूध है, ग्लास के ऊपर जम गया है और इसको डालने के बाद इसको बॉईल कर लेंगे। अब आप लोग कहेंगे कि खाना सोडा अगर इसमें डालेंगे तो रिएक्शन होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। खाना सोडा हमारी एसिडिटी को कम करता है और चाय में डालने से इसका कोई भी रिएक्शन नहीं होता, ये हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। हल्के हल्के इसको बॉईल करेंगे और जब ये बॉईल हो जाएगा तो इसको चम्मच से बीच बीच में हिलाते रहेंगे और इस तरीके इसको हम मीडियम आंच पे इसको हम खौला लेंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा कलर आता है। इस तरीके इसको बॉईल कर लीजिए, बहुत ही फ्लेवरफुल चाय बन के रेडी हो जाएगी। यहाँ पे गुड़ का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है और साथ ही साथ जो हमने खड़े मसाले इसमें डाले हैं उनका स्वाद भी बहुत अच्छा लगता है। एकदम से टेस्टी चाय बनती है, तो इसको आप ज़रूर ट्राई करिए और विंटर में तो इसको ट्राई करना ज़रूर बनता है। तो इस secret टिप को आजमा के आप भी अपनी चाय को एकदम से टेस्टी और मसालेदार बना सकते हैं, यानी मसाला चाय, वो भी गुड़ वाली। बहुत ही अच्छी लगेगी पीने में, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपकी चाय कैसी बनी गुड़ वाली। और ऐसे ही स्वादिष्ट और यूनिक रेसिपी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।